hallo friends welcome to my YouTube channel इस video में हम देखेंगे कि पीवेम crown या in bridge के ओपर हम औपैक कैसे apply करते और शेयर का का अपली करना होता है और किया तरीका होता है किस तरीका होता है पिक अपलिज करने का तो इसमें हमने 14 योणे डीया है जिसमें की पीछे के दो सेवन जो दोनो सेवन है दोनो साइट के उसमें हमने मैटल क्राउन बनाया है एक जो सिक्स है उसको हमने बकल फेसिंग रखा है और बाकी का सारा फॉल कंटूर पी एफम है तो आगे बरने से पहले फ्रेंड जल्दी से इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर और बेल आइकन दबा दे और वीडियो अच्छी लगे तो इसे सेर जरूर करें थाइंक्यू फ्रेंड तो आगे हम बढ़ते हैं देखते हैं कि कैसे हमारा यह सारा प्रोसेस होता है एक आइडियल प्रोसेस हम देखते हैं यह हमारा 14 यूनिट का ब्रिज है 14 यूनिट के ब् हमें इस पे वासुपी अप्लाई करना है वासुपीग भी कह सकते हैं और इसको अप्लाई करने में हमें ये ध्यान रखना है कि इसकी पतली सी लेयर लगे यह नहीं कि बहुत ज़ादा मोटी हो और इतना भी पटला ना हो कि हम आंदर से मेठल की ब्लैटनेस दिखती रहे ह में basically metal की blackness को cover करना है और यही wash opaque इसमें मैंने GC bonder यूज किया है यही GC bonder या wash opaque या first opaque ceramic और metal को bond करता है अपस में इसी का काम होता है आपस में bond करके रखना तो यह हमारा सबसे जरूरी program है बहुत सारे लोग क्या करते हैं सीधा metal firing के बाद opaque लगाते हैं जो की बिल्कुल गलत है उसमें हमारे case का result कभी नहीं आएगा थोड़े टाइम में chip off हो जाएगा case हमारा तो हमें wash opaque को अच्छे से लगाना है proper एक uniform layer लगानी है नहीं बहुत जादा motor नहीं बहुत जादा पतला और ध्यान बिल्कुल यह रखना है कि हमारे metal की blackness ना दिखे और इसमें मैंने नीचे से डेंटीन के लिए space निकाला है तो नीचे डेंटीन में भी नीचे भी रिस के उपर भी लगेगा और बाकी जो बकल फेसिंग है उसके सिर्फ बकल सर्फेस पे लगेगा बकल फेसिंग में भी हमने आधा occlusion कवर किया है अब हम इसमें सेड ओपेक लगाएंगे सेड ओपक हमने इसमें आईवोकलर का लिया है आईवोकलर क्लासिक का इसमें ओपेक हम उतना ही निकालेंगे ग्लास लैब पे जितना हमें जुरत है और हमें यह धियान रखना है कि हम प्लास्टिक एस्पेचलर यूज करें इसको मिक्स करने में जो normal हमारा spatula होता है stainless steel का वो opaque के साथ react कर सकता है तो हमें plastic spatula ही use करना चाहिए opaque लगाने के लिए उसके बाद हम एक layer एक uniform layer नहीं बहुत जादा motor नहीं बहुत जादा पतला जिससे की wash opaque अच्छे से cover हो जाए और blackness ना रहे उस हिसाब से हमें पूरे पे एक layer लगाना है और उसके बाद सभी पूरे surface पे जहां-जहां हमें dentine build up करना है उस पूरे surface पे हम एक layer opaque की लगाएंगे त्रहे कि रडाद के जभाएंगे कर दो झाल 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 यहां हमारा ओपेक लगवग लग चुका है ओपेक लगवग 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 चुका है। इसको हम फाइरिंग में भीज देंगे। अपेक फायर जब होके आ जाएगा तो हमें एक और आपेक की फाइरिंग करनी है। उससे हमें यह होगा कि एक आईडियली हमें उपेक को हमेशाद दो फाइरिंग में पकाना होता है और दुबारा लगाने से जो उपेक का में हमे अब सबसे ज्यादा फाइदा होगा अगर opaque कहीं से फटा हुआ है या कहीं से थोड़ा बहुत blackness दिख रहा है तो उसको हम cover कर सकते हैं इसको लगाने के लिए हम generally brush का use करते हैं क्योंकि अब हमें बहुत मोटी layer लगानी नहीं है तो हमें कारवर की जुरुत नहीं है नहीं तो कारवर से लगाने पर अलग से एक layer द लगी हुए तो हमें एक brush के सारे एक पत्तला सा layer सभी पे पूरे surface पे लगाने के बाद इसको fire कर देना है जो हमें firing के लिए generally जो आई वोकलर का opaque होता है उसको 965 पे हम fire करते हैं यह हर एक furnace के हिसाब से अलग अलग temperature हो सकता है 15 डिगरी उपर नीचे हो सकता है